Final Year के छात्रों को जो University में पढ़ते हैं उन्हें Supreme Court से कोई राहत नहीं मिली है 6 जुलाई को UGC ने एक नई guideline जारी की कि Final Year की परिक्षाएं 30 सितंबर तक पूरी कर ली जाएंगी अब छात्रों को इससे कई तरह की शिकायते हैं सवाल हैं इन सवालों को लेकर वो Supreme Court पहुँच गए उनकी तरफ से अभिशेक मनुस सिंग्वी दलील दे रहे थे UGC ने भी अपना पक्ष रखा है मगर अब Supreme Court ने इस मामले की सुनवाई 10 अगस तक के लिए टाल दी है यानि अब लंबे समय के लिए फैसला नहीं हो सकेगा और परिक्षा की तारीखें 30 सितंबर तक पूरी कर ले जानी है तो क्या ये माना जाए कि अब छात्रों को इस सुनवाई से कोई लाब नहीं होने वाला है क्योंकि जब तक सुप्रिम कोर्ट में फैसला आएगा कहा नहीं जा सकता कि 10 को ही आएगा तब तक शायद हो सकता है कि इंतहान की प्रक्रियाएं शुरू भी हो जाएं आशिश भारगाव जो नियमित रुप से सुप्रिम कोर्ट कवर करते हैं आशिश हम ये जानना चाहते हैं कि ये बामला कई दिनों से सुनवाई में चल रहा है पिछले दिनों भी चला था आज क्या हुआ सुप्रिम कोर्ट में जिसकी वज़ा से छात्रों में इतनी निराशा है अजी देखिए आज यूजी सी ने एक काफे डेविट दो दिन पहले फाइल किया था कल तीस तारिक को फाइल किया था और जो जवाब मांगा था इसमें बहुत सारे चात्र हैं उनके विवावक हैं इकतिस छात्रों की एक पेटिशन है यस दुबे नाम के स्टूरेंट की एक पेटिशन है इसके बाद युवास हैना जो मारेश्टरा स्विव सेना की है उसके अध्यक्स हैं आदित ठाकरे जो विदायक भी हैं वहाँ पर उनकी भी एक पेटिशन है तो लगातार मुं मांग करें कि कोरोना के जब इतना फैल रहा है तो ऐसे में आप पिछले सेमेश्टर के जो अंक हैं उनके आधार पर डिगरी क्यों नहीं दे देते हैं क्यों लेट करते हैं बहुत सारे बच्चों को कहीं एडमिशन लेना हैं कहीं आगे जोब करनी हैं तो ऐसे में जो इतना टाइम बीच जाएगा तो क्या फायदा होगा ये लेकर वो पहुंचे और सबसे बड़ी बात है अपने स्वास्ते को लेकर के कोरोना के टाइम में इस की सुनवाई थी इसमें हाला कि चात्रों की तरफ से अभिशेक मन्यू सिंग्वी ने इतना तक कहा कि कोई आस्मान नहीं तूट पड़ेगा अगर ये परिक्षारत करके उनको डिग्री दे जाए उनको पुराने जो सेमेश्टर हैं पिछले साल के या सेमेश्टर के इसाब से पिछले सेमेश्टर के इसाब से जोंग हैं वो उसा तंक दे दिया जाए और उनको डिक्री दे दी जाए उनको आगे बढ़ने दिया जाए बहुत सारे विदेसों में भी एंडमिशन लेना चाहते हैं जगह-जगह को योग करना चाहता है ये तमाम तरह की बात हुई ले अभी हलफ नामे और दाखिल होने हैं इसलिए ये टल गई लेकिन जब एंटरिम स्टे मांगा गया तो सुप्रीम कोट ने इससे मना कर दिया कि वो कोई स्टे नहीं देगा यानि अभी परिक्षाओं पर कोई रोक नहीं लगाएगा तो हमें ये देखना होगा कि एक महीना ये बीट गया है अगस्त दस्त हो जाएगी उसके बाद फिर सुनवाई होगी तो तीस सितंबर की जो तारीक है रवीश वो बहुत नजदीक आ जाएगी जी तो आपकी बाद से कि कूट ने एंट्री में स्टे भी नहीं दिया तो ये माना जाया कि छात्रों को कोई फाइदा नहीं हुआ हम आशी समझना चाहते हैं कि बहस के दौरान छात्रों की दलिलों पर किस तरह से सुना गया क्योंकि उनका कहना है कि बहुत से छात्र जो हैं सिर्फ अपने इन्वर्सिटी के आसपास नहीं है बलकि कई दूर दराज के इलाकों में चले गए हैं घरों में चले गए हैं और वहाँ पर ऑनलाइन या इंटरनेट की वैसी कोई सुविधा नहीं है आफ लाइन की जहां तक बात है कि जब बहुत कम कोरोना के केस थे तब उनकी परिक्षाएं रद कर दी गई अब कोरोना के केस बहुत ज़ादा है ठीक है कि रिकवरी रेट ज़ादा है लेकिन 35,000 लोगों की मौत भी हुई है पता नहीं है कि किसका शरीर किस तरह से इस संक्रम को जहलेगा ये पता नहीं है तो चात्रे इस मानसिक रूप से परिशानी से गुजर रहे हैं इस बहस को इन दलीलों को चात्रों की दलीलों पर सुप्रीम कोड का बहस के दौरान क्या रुख रहा जिदे कि यहां पर अभी शेक मनी सिंग्वी लगातर कह रहे थे कि कोई आस दे दी जिए और चात्रों को उनकी डिगरी दे दी जिए ताकि वो आगे जा सके तो यहां पर उनका ये भी कहना था कि 16 लाग से उपर केस हो चुके हैं कोरोना के देश में और ऐसे में इस तरीके की आप परिक्षा नहीं करानी चाहिए कई एक पीडित भी है इसमें एक ऐस परिक्षा को उनकी नहीं दे पाए उनको बाद में करने के लिए बोलेंगे तो और भरम फैलेगा लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिलाल कहा है कि वो स्टे नहीं देगा और फिलाल यूजी सी ऐसा कर सकता है और इसमें चात्रों की भलाई लगती है कि जो चात्र भी दे सकते हैं उनको दे देना चाहिए इसी तरह से पिछले कुछ समय पहले जब मेडिकल के चात्रों ने पीजी के प्रवेश परिक्षाओं को लेकर अदालत से राहत मांगी थी और कहा था तब तो बहुत ही खतरना के सतर पर था सब कुछ और ताला बंदी थी लेकिन इसके बाद भी उन्हें अदालत से राहत नहीं मिली और मेडिकल के चात्रों को कोविट की ड्यूटी भी करनी पड़ी और जाकर अपनी परिक्षा भी देनी पड़ी तो ये एक एक आप इसका उधारन देखकर जो फाइनल एयर के चात्र हैं वो समझ सकते हैं कि परिक्षाओं पर तब कोट का क्या रुख रहा अब क्या होगा इसलिए साथ साथ अपनी तयारी भी करते रहें अब तो जब होगा वो दस तारीक को होगा मीडिया के कवरिश से कोट दस तारीक की जगा एक तारीक को नहीं सुनने वाला है उसने दस तारीक कह दिया तो दस तारीक कह दिया